हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम class 3rd के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के वीक नंबर 20 की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस worksheet का टॉपिक है how many times. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1 है कंप्लीट द टेबल। बच्चों इस टेबल को कंप्लीट करना है। फर्स्ट कॉलम में है रिपीटेड एडिशन। यहाँ पर बच्चों रिपीटेड एडिशन लिखा हुआ है। इन वर्ड्स हम इसे कैसे लिखेंगे और मल्टीप्लिकेशन में कैसे लिखेंगे। तो एग्जाम्पल है बच्चों, यहाँ पर रिपीटेड एडिशन है 3 का, 3 प्लस 3 प्लस 3। इन वर्ड्स यहाँ पर लिखा गया है 3 groups of 3 in multiplication 3 into 3 equal 9। अब बच्चों नेक्स्ट है 4 प्लस 4, इन वर्ड्स लिखेंगे 2 ग्रुप्स ऑफ 4, मल्टीप्लिकेशन में लिखेंगे 4 इंटू 2 इक्वल 8। नेक्स्ट है 8 प्लस 8 प्लस 8, इन वर्ड्स लिखेंगे 3 ग्रुप्स ऑफ 8, इन मल्टीप्लिकेशन लिखेंगे 8 इंटू 3 इक्वल 24। नेक्स्ट है 7 plus 7 plus 7 plus 7 plus 7, in words लिखेंगे 5 ग्रुप्स ऑफ 7 एंड मल्टीप्लिकेशन में लिखेंगे 7 इंटू 5 इक्वल 35। नेक्स्ट है 5 प्लस 5 प्लस 5 प्लस 5, वर्ड्स में लिखेंगे 4 groups of 5 and in multiplication लिखेंगे 5 इंटू 4 इक्वल 20। अब है बच्चों question number 2, insert the signs plus minus और मल्टीप्लिकेशन इन द फॉलोइंग्स। बच्चों यहाँ पर जो कॉलम दिए गए हैं इनमें आपको इन साइंस को इंसर्ट करना है, लिखना है। 1 has been done for you, एक आपके लिए किया गया है। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट एग्जाम्पल है 3 इंटू 5 इक्वल 15, it means means 3 से 5 में जो है मल्टीप्लिकेशन की गई है, मल्टीप्लाई किया गया है, 3 इंटू 5 इक्वल 15। तो बच्चों ऐसे ही हमें ये फाइंड आउट करके कि इन दो नंबर्स के बीच में क्या करना है कि आंसर हमारा दिया गया हो वो उससे मैच करे। तो बच्चों फर्स्ट है 10 टू इक्वल 20। तो बच्चों 10 और 2 में हम क्या करें कि आंसर हमारा 20 हो। तो बच्चों इसके लिए हम 10 से 2 में मल्टीप्लाई करेंगे, 10 इंटू 2 इक्वल 20। तो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का साइन लगाएंगे। नेक्स्ट है 3 5 इक्वल 8। तो बच्चों यहाँ पर हम 3 और 5 में क्या करें कि हमारा आंसर 8 हो। तो बच्चों हम 3 और 5 को प्लस करेंगे, 5 और 3 कितने होते हैं 8, तो यहाँ पर प्लस का साइन लगाएंगे। नेक्स्ट है 25 इक्वल 25। अब बच्चों 20 और 5 में हम क्या करें कि हमारा आंसर 25 हो। तो बच्चों हम 20 से 5 में मल्टीप्लाई करेंगे तो बच्चों कितना आएगा 100। तो बच्चों गलत आंसर हो जाएगा। यदि हम माइनस करते हैं तो 15 रह जाएंगे। तो बच्चों हम प्लस करेंगे तो यहाँ पर प्लस का साइन लगाएंगे, 20 प्लस 5 इक्वल 25। नेक्स्ट है 10 5 इक्वल 50। तो बच्चों अब 10 और 5 में हम क्या करें कि आंसर हमारा 50 हो। तो बच्चों हम 10 और 5 को प्लस करेंगे तो 15 हो जाएगा। तो बच्चों गलत है। 10 में से 5 माइनस करते हैं तो 5 रह जाएंगे, तब भी गलत आंसर है। तो बच्चों हम मल्टीप्लाई कराएंगे, 10 इंटू 5 इक्वल 50, तो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का साइन लगाएंगे। नेक्स्ट है 30 फाइव इक्वल ट्वेंटी फाइव। अब बच्चों हम थर्टी से फाइव में क्या करें कि हमारा आंसर ट्वेंटी फाइव हो। तो बच्चों इसके लिए यदि हम थर्टी से फाइव में मल्टीप्लाई करते हैं तो बच्चों आंसर हमारा गलत होगा, ट्वेंटी फाइव नहीं होगा। यदि हम प्लस करते हैं तो थर्टी फाइव हो जाएगा, तब भी मैच नहीं करेगा आंसर। तो बच्चों हम थर्टी में से फाइव माइनस करेंगे तो आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर माइनस का साइन लगाएंगे। नेक्स्ट है फाइव नाइन इक्वल फोर्टीन। अब बच्चों फाइव और नाइन में हम क्या करें कि हमारा आंसर फोर्टीन हो। तो बच्चों यदि हम फाइव और नाइन में मल्टीप्लाई करते हैं तो बच्चों आंसर गलत हो जाएगा। तो बच्चों हम क्या करेंगे, यहाँ पर माइनस फाइव में से हम नाइन नहीं कर सकते तो यहाँ पर हम प्लस करेंगे। फाइव और नाइन को प्लस करेंगे तो कितना हुआ, फोर्टीन। तो यहाँ पर प्लस का साइन लगाएंगे। नेक्स्ट है nine five equal forty five. अब हम नाइन और फाइव में क्या करें कि आंसर हमारा फोर्टी फाइव हो। तो बच्चों हम नाइन से फाइव में मल्टीप्लाई कराएंगे, nine into five equal forty five, तो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का साइन लगाएंगे। अब है बच्चों question number three, complete the multiplication tree. बच्चों यहाँ पर ये जो ट्री है इसमें गुणा करके इसे कंप्लीट करना है। तो बच्चों एग्जाम्पल है टेन। बच्चों अब हमें उन दो नंबर्स को लिखना है जिनमें गुणा करने पर आंसर टेन आता है। तो बच्चों यहाँ पर एग्जाम्पल है जैसे कि two into five equal ten, five into two equal ten, ten into one equal ten. अब बच्चों ऐसे ही हमें बाकी फिल करने हैं। नेक्स्ट है twelve, three into four equal twelve, four into three equal twelve, six into two equal twelve, two six equal twelve. Next है बच्चों eighteen, two into nine equal eighteen, nine into two equal eighteen, three into six eighteen, six into three eighteen. अब बच्चों नेक्स्ट है thirty five, five into seven thirty five, seven into five thirty five, thirty five into one thirty five. Next है twenty four, twelve into two equal twenty four, six into four twenty four, four into six twenty four, three into eight twenty four, eight into three twenty four. Next है thirty six, four into nine thirty six, nine into four thirty six, eighteen into two thirty six, twelve into three thirty six and six into six thirty six. Next है forty five, five into nine forty five, nine into five forty five, fifteen into three forty five, forty five into one forty five. अब बच्चों ऐसे ही यहाँ पर ये एग्जाम्पल दिया गया है आपको एटी का, eight into ten eighty, four into twenty eighty, two into forty eighty, one into eighty eighty, sixteen into five eighty. Life skill estimation to find a value that is close enough to the right answer. उस वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए जो कि सही आंसर के आसपास होती है, यूजुअली विद सम थॉट और कैलकुलेशन इन्वॉल्व, जिसमें कुछ गणना शामिल होती है, is called estimation, उसे हम अनुमान कहते हैं। क्वेश्चन है estimate the volume each object can hold. बच्चों यहाँ पर प्रत्येक ऑब्जेक्ट जो है कितनी वॉल्यूम को होल्ड कर सकता है, उसमें कितना आ सकता है, उसका अनुमान बताना है। तो बच्चों आइटम यहाँ पर क्या है, कप है, तो इसमें एस्टिमेटेड वॉल्यूम कितनी होगी, 150 मिलीलीटर। नेक्स्ट है ग्लास, ग्लास में कितनी होगी, 250 मिलीलीटर। नेक्स्ट है बॉटल, बॉटल में कितनी वॉल्यूम होगी? 1 लीटर। और बच्चों यहाँ बाउल है, इसमें कितनी होगी? 200 मिलीलीटर। नेक्स्ट है question number 2, circle the picture that is the heavier. जो भारी पिक्चर है उस पर सर्कल करना है। तो बच्चों यहाँ पर हनी भी है और ये हॉर्स है, तो इन दोनों में भारी है बच्चों, हैवियर है हॉर्स, तो हॉर्स पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है स्पून और बच्चों पेन, दोनों में भारी है पेन, तो बच्चों आप इस पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है ट्री एंड फ्लावर, तो इन दोनों में बच्चों जो भारी है हैवियर है वो है ट्री, तो आप इस पर सर्कल करेंगे। संस्कारशाला, we are addicted to our thoughts, हम अपने विचारों के वशीभूत होते हैं। We can not change anything if we can not change our thinking, यदि हम अपनी सोच को नहीं बदल सकते तो हम कुछ भी नहीं बदल सकते हैं। फूड कलर है येलो, पीला। ईट येलो कलर्ड फूड्स, बच्चों आज आप पीले रंग के खाद्य पदार्थ खाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण स्वरूप जैसे कि बनाना, केला, मैंगो, आम, येलो पल्सेस, पीली दालें etcetera. Time with family sports, बच्चों परिवार के साथ समय में आप क्या करेंगे? खेल है tic tac toe, bird fly, चिड़िया उड़, play with your family and friends, अपने दोस्तों के और फैमिली के साथ खेलेंगे। एक्टिविटी है वाटरिंग द प्लांट्स, पौधों में पानी डालेंगे। Daily routine, include the following habits in your daily routine, दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और नियमित रूप से अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, समय पर अपना गृह कार्य पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.